ये देखिए दोस्तों, हमारा rabdi बिल्कुल परफेक्ट गाढ़ा और क्रीमी बनके तैयार हुआ है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये एकदम दानेदार और मलाईदार हमारा rabdi बनके तैयार हुआ है। और इसे बनाने के लिए सिर्फ 5 मिनट और एक गिलास दूध से karwa Chauth पे आप इस rabdi को बना करके खाएंगे तो आप दिन भर एनर्जेटिक फील करेंगे और आपकी थकान, कमजोरी सभी दूर करेगा और आपको पानी प्यास भी इस rabdi खाने से नहीं लगेगा। इस रेसिपी को आप Diwali या जब भी आपका मीठा खाने का मन हो या rabdi खाने का मन हो तो आप इजीली घर पे बना सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए जल्दी से इसकी रेसिपी देख लेते हैं। rabdi बनाने के लिए हम एक पैन लेंगे, गैस ऑन करेंगे और पैन को हाई फ्लेम पे गरम कर लेंगे। और ये देखिए पैन गरम हो गया है। हम इसमें एक कटोरी मखाना डालेंगे। मखाना डाल करके हम इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए 1 से 2 मिनट के लिए भून लेंगे या रोस्ट कर लेंगे, जिससे मखाना हमारे क्रंची हो जाएंगे। और ये देखिए 1 से 2 मिनट हो गया है और मखाना हमारे अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। मखाना को हमें इतना ही भूनना है, इससे ज़्यादा रोस्ट ना करें, नहीं तो मखाने पे कलर आ जाएगा और rabdi हमारा अच्छा नहीं बनेगा। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और मखाना को ठंडा होने देंगे। और ये देखिए मखाना ठंडा हो गया। हम इसे ग्राइंडिंग जार में डालेंगे, ढक्कन लगाएंगे और मखाना को हम दरदरा पीस लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने मखाने को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और इसका दरदरा पाउडर बना लिया। हमें मखाना को इसी तरह पीस लेना है। rabdi बनाने के लिए हम एक पैन लेंगे, पैन को गर्म होने देंगे और इसमें आधा चम्मच घी डालेंगे। घी डाल करके हम इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। और ये देखिए घी गर्म हो गया है और मेल्ट भी हो गया है। और यहाँ मैंने कटे हुए काजू, किशमिश, आलमंड लिया है और अब हम इन सभी को घी में डालेंगे। घी में डाल करके हम इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए 1 मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे, जिससे ड्राई फ्रूट घी में अच्छे से भुन जाएंगे और घी का फ्लेवर ड्राई फ्रूट में अंदर तक आएगा। और ये देखिए ड्राई फ्रूट हमारे अच्छे से फ्राई या रोस्ट हो गए हैं और अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आपको rabdi में ड्राई फ्रूट नहीं पसंद है तो आप ड्राई फ्रूट को स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम सेम पैन में ही एक गिलास दूध डालेंगे। दूध डालकर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे दूध में हम उबाल आने देंगे। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे दूध तले में चिपकेगा नहीं। और ये देखिए यहाँ मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। हाई फ्लेम पे चलाते हुए दूध को हम अच्छे से मिला लेंगे जिससे दूध तले में चिपकेगा नहीं या लगेगा नहीं। और दूध में हम एक उबाल आने देंगे। और ये देखिए हाई फ्लेम पे दूध को पकते हुए 30 सेकेंड हो गए हैं और इसमें बॉयल आना स्टार्ट हो गया है।
और अब हम इसमें ग्राइंड किए हुए मखाना डालेंगे। मखाना डाल करके हम इसे चलाते हुए मिला लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे दूध में चलाते हुए मखाने के पाउडर को हम अच्छी तरह मिला लेंगे, जिससे मखाना का पाउडर दूध में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और ये देखिए, यहाँ मैंने मखाने के पाउडर को दूध में अच्छे से मिला लिया है। मीडियम फ्लेम पे हम rabdi को इस तरह कंटिन्यू चलाते हुए मिला लेंगे, जिससे rabdi हमारा तले में लगेगा नहीं। और साइड इसके मलाई को निकाल लेंगे और हम इसे rabdi में मिला देंगे, जिससे rabdi हमारा बिल्कुल क्रीमी और गाढ़ा बनके तैयार होगा। और ये देखिए, rabdi को पकते हुए 1 मिनट हो गया है और rabdi हमारा कितना गाढ़ा हो गया है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें मिठास के लिए हम इसमें 2 से 3 चम्मच कंडेंस मिल्क डालेंगे। कंडेंस मिल्क डाल करके हम इसे चलाते हुए मिला लेंगे। rabdi हमारा गर्म है, इसलिए कंडेंस मिल्क इजीली rabdi में मिक्स हो जाएगा। और ये देखिए, यहाँ मैंने इसे अच्छे से चलाते हुए मिला लिया है। और अब हम इसमें फ्लेवर के लिए 2 कुटी हुई इलायची डालेंगे। आप इसकी जगह केवड़ा एसेंस या गुलाब जल का भी यूज़ कर सकते हैं। आप rabdi बनाने के लिए कंडेंस मिल्क की जगह मिल्क पाउडर और चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं। और rabdi को बाजार जैसा बनाने के लिए हम इसमें येलो फूड कलर डालेंगे। येलो फूड कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसके बगैर भी बनाएंगे तो इसके फ्लेवर और स्वाद में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप इसकी जगह केसर का भी यूज़ कर सकते हैं। कलर डालकर हम इसे चलाते हुए अच्छे से मिला लेंगे। और ये देखिए, rabdi में कलर को यहाँ मैंने अच्छे से मिला लिया है और rabdi हमारा जैसे जैसे ठंडा होते जा रहा है और ज़्यादा गाढ़ा होते जा रहा है। और अब हम इसमें फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट डालेंगे। ड्राई फ्रूट डाल करके हम इसे चलाते हुए अच्छे से rabdi में मिला लेंगे। अगर आपको rabdi में ड्राई फ्रूट नहीं पसंद है तो आप ड्राई फ्रूट को ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं। और ये देखिए, rabdi हमारा बनके तैयार हो गया है। और चलिए अब हम इसे प्लेट में सर्व कर लेते हैं। आप इस तरीके से rabdi बनाएंगे तो ये बनाना बहुत ही आसान,
खाने में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट और लाजवाब होता है।
और मिनटों में बनके तैयार हो जाएगा। और घर में बच्चे हो या बड़े हो, सभी को बहुत पसंद आएगा। फेस्टिवल सीजन में अगर आपके पास टाइम नहीं है और आपको झटपट से कुछ मीठा बनाना है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी हेल्पफुल लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और चलिए अब मैं आप सभी के साथ मिलूंगी एक और नई रेसिपी में।